अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope so आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। Welcome to another video. आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। बिफोर एंड आफ्टर आप लोगों के सामने है। आज मैं आप लोगों के सामने करने वाली हूँ bridal makeover और तमाम के तमाम प्रोडक्ट्स आप लोगों के साथ आज शेयर करने वाली हूँ, इसलिए वीडियो को आप लोगों ने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। और जिन जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं ना किया वो जाकर जाएँ और जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों के मोबाइल पर आप लोगों को पहले रिसीव हो जाए। और सबसे पहले आप देख लें कि मैंने मिस रोज़ का जो था वो प्राइमर यूज़ किया और साथ मैंने जो है वो जो कंसीलर यूज़ किया है मैं वो यूज़ कर रही हूँ मैं रिवाज का कंसीलर, ठीक है। उसको आप ब्रश की हेल्प की मदद से भी लगा सकते हैं और ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से भी लगा सकते हैं, आप अपनी फिंगर की हेल्प की मदद से भी उसे लगा सकते हैं। इसलिए इसमें कोई ऐसा कंसेप्ट नहीं है कि आप लोग इसमें ये चीज़ यूज़ करें या ये चीज़ यूज़ करें। अब आप देख लें कि मैंने अच्छी तरह से जो है वो ब्रश के साथ लगाने के बाद अब मैं उसको ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से ब्लेंडिंग कर रही हूँ। इसलिए अपनी ये देखें, उसके बाद जो है मैंने जब उसकी ब्लेंडिंग कर ली और उसके बाद जो है वो मैं कर रही हूँ इनकी आईब्रोज़ को हाईलाइट कर रही हूँ। आईब्रोज़ को हाईलाइट किस तरह करना है अब आप देख लें कि जो आईब्रोज़ है उनमें कितना ज़्यादा डिफरेंस है। उनकी आईब्रोज़ बहुत ज़्यादा लाइट थी, मेरी इस मॉडल की आईब्रो बहुत ज़्यादा लाइट थी और कलर भी इनका बहुत ज़्यादा डल था, ठीक है। इनको अच्छी तरह से हमने हाईलाइट किस तरह करना है, अगर हम इस पर कोई ब्राउन्जर यूज़ कर लेंगे या जो है वो आईब्रो कलर यूज़ करेंगे तो या आईब्रो पेंसिल यूज़ करेंगे, उनसे जो है वो इतनी अच्छी आपकी आईब्रोज़ जो है वो हाईलाइट नहीं होंगी। वो क्यों? क्योंकि इनकी आईब्रो, जिन क्लाइंट्स की आईब्रोज़ बहुत ज़्यादा लाइट होती हैं और कलर टोन उनका बहुत ज़्यादा हल्का होता है, तो उनके जो है वो जेल लाइनर से ही बनाएं। उसके बाद आप देख लें कि मैंने ये जो है लाइट सा कलर लिया है, लाइट कलर उठा के एंड उसकी मैंने जो आई एरिया है उसकी बेस कोट अच्छी तरह से मैं उसकी कर रही हूँ। और देखें कि मैं आई एरिया के नीचे भी इसी शेड को अप्लाई कर रही हूँ। जो बच्चियाँ, जो स्टूडेंट्स न्यू हैं उन्हें कलर्स के साथ खेलना नहीं आता, मीन्स ये कि उन्हें कलर करेक्टर चूज़ नहीं करने आते, तो आप देख लें कि आप अगर यही शेड जो है वो लाइट कैमल सा शेड है, अगर आप इस शेड को यूज़ करती हैं और इससे अच्छी तरह आप अपनी आई की जो बेस है उसे बना लेती हैं। और
जब आप किसी लाइट कलर के साथ अच्छी तरह से बेस बना लेते हैं तो उसके ऊपर आप कोई भी कलर यूज़ करते हैं तो वो जो है उसकी ब्लेंडिंग उसके साथ बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाती है। अब आप देखें कि मैंने लाइट ब्राउन शेड उठाया, लाइट ब्राउन शेड उठा के मैं उसकी जो ये हमारे आई एरिया की बोन होती है ना, इस आई एरिया की बोन के ऊपर मैं ये कलर अप्लाई कर रही हूँ, ठीक है। अब आप देख लें इस एरिया पे, यहाँ पे हम मैं ब्राउन कलर अप्लाई कर रही हूँ। पहले मैंने कैमल कलर से उसकी बेस की है। अगर कैमल कलर आपके पास नहीं है तो ये मैं आपको आपके आसानी कर दूँ आपकी नॉलेज में कि आप कोई भी कोई भी आपका जो ब्लश ऑन का कलर्स है ना, आपके ब्लशन्स में से कलर है, आप वो भी उठा के जो पीच कलर है आप उसके साथ भी अच्छी तरह से जो आई एरिया है उसकी बेस बना सकती हैं, ठीक है। उसकी आपकी फिर अगेन मैं एक और चीज़ आपको बताती जाऊँ जो मैं हमेशा अपने हर मेकअप में आप लोगों को कहती होती हूँ कि आप लोगों की जो प्रैक्टिस है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए और सेकंड आपकी ब्लेंडिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए। जब आपकी ये दो दोनों चीज़ें परफेक्ट है ना तो आपका मेकअप डन है। उसके बाद आप देख लें कि आप काशी की फाउंडेशन भी ले सकती हैं कट क्रीज़ करने के लिए, और जिनके पास फाउंडेशन काशी की नहीं है, वाइट जेल आईलाइनर है, उनसे भी ये कट क्रीज़ कर सकती हैं। और आप देखें इस तरह से अंदर के रुख रख के हल्के हाथ से हमने जो है वो कट क्रीज़ करनी है, इस तरह से यहाँ से हमने उठानी है और यहाँ तक लेके आनी है। देखें इस तरह से, ठीक है, यहाँ से इस तरह से हमने कट क्रीज़ करनी है। और कोशिश करें कि ज़्यादा जो है वो आप कोई भी कलर यूज़ कर रही हैं ना तो उसको इनर ही रखें, आउटर ना लेके जाएं। और आपने अगर फैलाना है कलर को तो आप अंदर के रुख ही उसकी ब्लेंडिंग करें इस तरह से। अब आप देखें कि मैं अंदर ही थोड़ा थोड़ा हल्के हाथ से आप लोग करते जाएं, उसको फ़्लो में लेके लेते जाएं ब्रश को और जो है वो कट क्रीज़ करती जाएं। अगर आपकी कट क्रीज़ इक्वल नहीं हुई और नीटली नहीं हुई तो इससे आपका जो है आप भेंगी भी लग सकती हैं, मींस कि आपके आई का लुक ही चेंज हो जाएगा। अगर आपकी कट क्रीज़ में प्रॉब्लम आ गई है, आपकी कट क्रीज़ अच्छी क्रीज़ नहीं हुई, तो आपने कट क्रीज़ करते हुए इन चीज़ों का ख्याल करना है कि आपकी दोनों कट क्रीज़ इक्वल हों और लाइट लाइट शेड्स उठाते जाएं आप। आपका कोई भी लाइट शेड है, मुझे मुझे ज़्यादा मोस्टली क्वेश्चन आ रहा होता है ना, वो ये आ रहा होता है कि हमारे आई एरिया के ऊपर जिस तरह आपके आई एरिया पे जो कलर्स हैं वो प्रोमिनेंट हो रहे होते हैं, इस तरह हमारे नहीं होते। उसकी रीज़न क्या है? उसकी रीज़न यही है कि आप लोग कट क्रीज़ नहीं करती। और कट क्रीज़ करने के लिए कोई आपके पास ये नहीं है कि स्पेशल चीज़ें हों, ये हो वो हो, नहीं। अगर आपके पास क्रायलॉन की टीवी पेंट स्टिक है तो आप उसके साथ भी कर सकती हैं। अगर आपके पास काशी की फाउंडेशन आप उसके साथ भी कर सकती हैं। ऑयली फाउंडेशन से आप लोग गुरेज़ करें, जितना हो सके बचें, क्योंकि उनसे ये है कि ऑयल ऑयल से आ जाएगा और आपका जो आई का लुक है वो ख़राब हो जाएगा, ठीक है। और सेकंड आ गया आपके पास कोई भी वाइट काजल है, उससे भी आप कट क्रीज़ बना सकती हैं। यहाँ पे मैं डल गोल्डन शेड नहीं बल्कि थोड़ा सा ब्लश गोल्डन शेड उठा रही हूँ, ठीक है। उससे उसे मैं जो है वो अप्लाई कर रही हूँ इनर कॉर्नर में, आई के इनर कॉर्नर में इस तरह से मैं अप्लाई कर रही हूँ। और then फिर आपको पता है मेरा जो फेवरेट मेथड है वो यही है कि मैं फिंगर से उसकी ब्लेंडिंग करती हूँ। जब ब्लेंडिंग अच्छी होगी तो आई मेकअप बहुत प्यारा होगा, ठीक है। और ये देख लें कि यहाँ से मैंने जो ब्रश के साथ जो है वो मैंने कट क्रीज़ को ऊपर ऊपर मैंने उस शेड को कर दिया। एंड फिर उसके बाद मैंने जो मेरा डल गोल्डन शेड, मेरा फेवरेट शेड है ये वाला क्रीमी शेड है ये, उसको मैंने आईलेट पे अप्लाई कर दिया। एंड उसके बाद जो है वो मैं कट वो करने वाली हूँ, कॉर्नर बनाने वाली हूँ, आई कॉर्नर। आई कॉर्नर के लिए मैं कौन से कलर यूज़ कर रही हूँ, मैंने ब्लैक एंड मैंने डार्क ब्राउन शेड, तो ये दोनों शेड्स उठाए हैं, ठीक है। उठा के इनकी जो मेरी क्लाइंट है इनकी आइज़ जो है वो बहुत ज़्यादा छोटी थी, उसे हमें इन्हेंस दिखाने के लिए और थोड़ा सा बड़ा दिखाने के लिए हम जो है वो करेंगे, इनकी बनाएंगे आई कॉर्नर। आई कॉर्नर हमेशा डार्क कलर से अगर हम बनाएंगे, जिनकी आइज़ छोटी होंगी तो उनकी आइज़ जो हैं वो बड़ी लगना स्टार्ट हो जाएंगी। देखें अब आप आइज़ की आइज़ के ऊपर कलर देख लें आप और ब्लेंडिंग देख लें। इसी तरह आपने ब्लेंडिंग रखनी है। आपने जब भी आई मेकअप करना है, किसी क्लाइंट का कर रही हैं तब भी, अपना कर रही हैं तब भी आपकी ब्लेंडिंग बहुत अच्छी हो। नथिंग कंसीडर कि आपके पास बहुत अच्छा पैलेट नहीं है आई शेडो, आप ये एक्सक्यूज़ नहीं दे सकती हमारे पास बहुत अच्छा आई शेडो पैलेट नहीं है। आपके पास जो भी है, आप जिससे भी मेकअप कर रही हैं, कोशिश करें कि उससे जो है वो आप मेकअप करते हुए आपके हाथ में जो है सफाई होनी चाहिए, ठीक है। एंड उसके बाद जो है मैं इसके इस वाले एरिया के ऊपर जो है वो लाइट ग्रीन शेड जो है अप्लाई कर रही हूँ, ठीक है। ग्रीन शेड अप्लाई करने का मेरा मकसद यही है कि उनकी जो आंख है वो थोड़ी सी खुली लगे, डल बिल्कुल भी ना लगे। उनका आई मेकअप भी मैं इसी टेक्निक से करूँगी कि उनकी आंखें जो हैं वो बड़ी बड़ी लगें। अब उसके बाद जो है मैं इसके ऊपर यूज़ कर रही हूँ जेनी वालों का सीलर, और सीलर के सीलर की इस तरह से एप्लीकेशन किया करें कि सीलर की एप्लीकेशन करके आप तकरीबन one two five five second तक उसे छोड़ें एंड then उसके ऊपर आप ग्लिटर्स जो हैं वो अप्लाई करें। मैंने स्मॉल फंकी ग्लिटर्स और जंकी ग्लिटर्स मैंने दोनों अप्लाई किए हैं, ठीक है। फंकी एंड जंकी दोनों ग्लिटर्स आप देखें, मैंने पहले दिखाया भी आपको, जो स्मॉल वाले ग्लिटर्स होते हैं वो भी यूज़ किया एंड जंक्स जो है वो मैंने थोड़े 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 जंक्स भी उसके ऊपर अप्लाई कर दिए, ठीक है। उसके बाद जो है अप्लाई करने के बाद अब आप लुक देखेंगे कि कितना कमाल का लुक आ रहा है। इस आई मेकअप देख के डरा ना करें, क्योंकि आई मेकअप होने के बाद तो ऐसा फील हो रहा था, क्लाइंट भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रहा होता है कि पता नहीं मेरी आई मेकअप ज़्यादा हो गया या ओवर हो गया। तो ऐसा कोई सीन नहीं है, ओवर भी नहीं होता और ज़्यादा भी नहीं होता। आप थोड़ा सा वेट किया करें, जब एट the end जो है वो बहुत प्यारा लुक निकल के आता है। आई मेकअप पहले किया करने का ये मकसद है कि जो आपके इस तरह से शेड्स गिर जाते हैं उनसे उन्हें हम लोग नीट कर सकते हैं। आपकी जो बेस है, आपकी फाउंडेशन है वो अच्छी फ्लॉलेस और लॉन्ग लास्टिंग रहती है। और उतारने के बाद वो आप देख लें, ये आपके सामने है आई मेकअप का लुक। और अब मैं जो है वो आई एरिया के जितना भी नीचे डस्ट है उसको रिमूव करने के बाद अब मैं यहाँ पे फाउंडेशन बनाने वाली हूँ।
यहाँ से आपने बहुत ज़्यादा गौर से देखना है, जिन बच्चियों को प्रॉब्लम आती है फाउंडेशन बनाने में, लगाने में, ब्लेंडिंग करने में, वो सारा मैं आप लोगों के साथ गाइस जो है वो शेयर करने वाली हूँ। अब आप देख लें कि मैं कंसीलर यूज़ कर रही हूँ। इनके डार्क स्पॉट्स थे, काफ़ी ज़्यादा डार्क स्पॉट्स थे, ठीक है। उनको कवर करने के लिए मैंने लाइट ब्राउन जो है वो कंसीलर यूज़ किया, ठीक है। लाइट ब्राउन कंसीलर यूज़ कर रही हूँ। उसकी आप ब्लेंडिंग देख लें मैंने किस तरह से करनी है। टैप टैप करके ही आपने यूज़ करना है, ये नहीं है कि आप उसको खींच खींच के नीचे लेके आना शुरू कर दें। टैप टैप करके यूज़ करना। देख लें इनके जितने भी डार्क स्पॉट्स थे वो कवर हो चुके।
उसके बाद जो है वो मैं फाउंडेशन ले रही हूँ। फाउंडेशन ले के ब्रश के साथ, ये नहीं है आप ब्यूटी ब्लेंडर के साथ आप लगाना शुरू कर दें, इसके इससे जो आपका आई मेकअप का लुक है वो भी ख़राब हो जाएगा, ठीक है। ब्रश आप देख लें कि ब्रश मैंने कौन सा लिया, ठीक है। उसके साथ इस तरह से आपने जो है वो आई एरिया के जितना भी ये पार्ट है, डार्क सर्कल वाला एरिया है, इसको क्लीन करना है। मैं तो काशी की फाउंडेशन ही यूज़ करती हूँ, इसके रिज़ल्ट्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, बहुत ज़्यादा अमेजिंग रिज़ल्ट्स हैं, ठीक है। उसको आपको नीचे कंसीलर लेने की भी ज़रूरत नहीं है, अगर आपके पास नहीं है ना तो आप काशी के फाउंडेशन से ही कर सकते हैं। अब आप देख लेंगे मैंने मेरी जो ब्राइड है इनकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई थी, इसलिए मैंने इनके साथ बीबी फाउंडेशन के साथ मैंने काशी का फाउंडेशन यूज़ किया, क्योंकि उसमें मॉइस्चराइज़र बहुत ज़्यादा होता है एंड उनकी स्किन के ऊपर वो बहुत अच्छी तरह से सेटल्ड हो जाएगा। अब आप देख लें कि अप्लाई करने का मैंने ब्रश के साथ उसको लगा के सारे फेस पे एप्लीकेशन करके एंड then मैं इसकी ब्लेंडिंग करूँगी ब्यूटी ब्लेंडर के साथ। और ब्यूटी ब्लेंडर को भी यूज़ आपने इस तरह से हरगिज़ नहीं करना कि आप बहुत ज़्यादा दबा दबा के यूज़ करें, आपने हल्के हाथ से ही उसकी जो है वो ब्लेंडिंग करनी इस तरह से, बिल्कुल हल्का हाथ रख के आपने डैप डैप करके ही उसकी ब्लेंडिंग करनी है फाउंडेशन की, ठीक है। फाउंडेशन का ग्लो, फाउंडेशन और फाउंडेशन का रिज़ल्ट्स आप लोगों के सामने ही आने वाला है, इसलिए आप लोगों ने वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। आप जब ए टू ज़ी हर चीज़ देखते हैं, समझते हैं, then आप मेकअप बहुत अच्छी तरह से अपना कर सकते हैं, ठीक है। अब आप देख लें कि इनकी जो फाउंडेशन है वो किस बिल्कुल भी पैची नहीं लग रही, कहीं से भी क्रैक नहीं होगी अगर आप इस तरह से फाउंडेशन यूज़ करिए। जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है वो काशी फाउंडेशन आप एज it उसी तरह एज it is apply ना करें, उसके अंदर कोई भी फाउंडेशन जो थोड़ा सा ऑयली फाउंडेशन हो वो आप यूज़ करके एंड then आप एप्लीकेशन करें तो इस तरह आपकी जो एप्लीकेशन है वो भी बहुत ज़्यादा इजी हो जाएगी और लॉन्ग लास्टिंग भी हो जाएगी। काशी के फाउंडेशन के अगर आप मेरे से रिव्यूज़ पूछें तो टेन आउट ऑफ टेन है, ठीक है। उसके बाद मैंने जो है वो ग्लैमरस का फेस पाउडर यूज़ कर रही हूँ। ग्लैमरस का फेस पाउडर भी आपने इसी तरह आपकी जितने भी पोर्स हैं उन सबको ये लॉक कर देता है, बहुत अच्छा कम्पैक्ट पाउडर है, ठीक है। और देख लें कि जो कम्पैक्ट पाउडर लगाने का तरीका है वो यही है, इसी को फॉलो किया करें। आप लोग जो है वो कम्पैक्ट पाउडर लगाती हैं और लगाने के बाद यही कंप्लेन आ रही होती है कि हमारा जो है वो कम्पैक्ट पाउडर से उस तरह ग्लो नहीं आता जिस तरह से आप लगाती हैं तो आता है। तो उसकी रीज़न क्या है कि आप लोग जो है वो
जो है वो एप्लीकेशन आपकी जो प्रोडक्ट है ना उसकी आपकी बेस्ट नहीं होती, जिनकी वजह, जिसकी वजह से जो है वो आपका मेकअप फ्लॉलेस नहीं लगता, ठीक है। आप लोग ये छोटे छोटे जो की पॉइंट्स हैं इनको माइंड में रखा करें एंड then आप जो है वो मेकअप किया करें। ये मैं ब्राउन्जर यूज़ कर रही हूँ, आपके पास ब्राउन्जर कोई भी है, क्रिस्टाइन का है तो आप वो भी यूज़ कर सकती हैं, क्राइलॉन का है तो भी बेस्ट है, आप ये दोनों यूज़ कर सकती हैं। और मेरा तो फेवरेट यही है, तो ग्लैमरस वालों का ही है ये मेरा, तो ये यूज़ कर रही हूँ। ब्राउन्जर से ये है कि इनके फेस की अच्छी तरह से कंटोरिंग हो जाएगी। और ये मैं जो है वो फाउंडेशन और कम्पैक्ट करने के बाद कर रही हूँ। उसके बाद इनकी नोज़ की कंटोरिंग हम लोग करने वाले हैं ताकि इनका जो है वो थोड़ा सा शार्प लुक आए। और आप देखें इस तरह से जो है वो हम इनकी जो है वो ब्लेंडिंग करेंगे एंड then इसके ऊपर आएगा ग्लैमरस का लूज़ पाउडर। अच्छा, लूज़ पाउडर के क्या इफ़ेक्ट्स हैं? लूज़ पाउडर के जो इफ़ेक्ट्स हैं वो ये हैं कि इनसे जो है वो आपकी स्किन के जो भी पोर्स होते हैं, एक्स्ट्रा पोर्स ओपन होते हैं, जब हम लूज़ पाउडर अप्लाई करते हैं तो उनसे वो पोर्स जो हैं वो बंद हो जाते हैं और हमारे मेकअप अच्छी तरह से और ज़्यादा टाइम के लिए जो है वो स्किन पर स्टे कर जाता है, ठीक है। और अब आप देख लें कि हमारा ब्लशन, ब्लशन ये जो है वो बहुत ज़बरदस्त हैं, बहुत ज़बरदस्त ब्लशन है, मेरे फेवरेट है। इसमें जो है वो आपके तमाम जो ब्लशन्स के शेड्स हैं वो आपको मिल जाएंगे। और इस तरह से आपने जो है ब्लशन अप्लाई करना है। इनकी जो चिक एरिया है ये तो इनका थोड़ा सा जो था वो कंटोरिंग ही थी फेस की, अदरवाइज़ मैंने इतनी कंटोरिंग नहीं की, बट जो है वो ब्लशन जो है वो मैं इस तरह से इस टेक्निक के साथ लगा रही हूँ ताकि इनके जो चिक्स हैं वो ग्लो करें और फ्रेश लुक आए, ठीक है। बाकी ये मेरा सबको पता होगा, मैंने जो मेकअप बॉक्स पे वीडियो बनाई थी ये दोनों मैंने पैलेट आप लोगों के साथ शेयर किए थे, तो अगर जो कोई परचेज़ करना चाह रहा है तो वो परचेज़ कर सकता है। इनके रिज़ल्ट्स, इनके जो पिगमेंट्स हैं वो बहुत अच्छे हैं, बहुत बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग है। अब आप देख लें कि जो है वो मैं हाईलाइटर अप्लाई कर रही हूँ, ठीक है। हाइलाइटर आपने इसी ब्रश के साथ अप्लाई करना है क्योंकि इस ब्रश के साथ जो है वो बिल्कुल बहुत बिल्कुल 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 नीटली आपका जो है वो हाइलाइटर लग जाता है। अब then देख लें कि इनकी जो थी आईब्रोज़ की शेप अगेन मैंने की है क्योंकि इनकी आईब्रोज़ जो थी वो बहुत ज़्यादा बारीक थी, बहुत ज़्यादा, एंड लुक जो था वो इतना खूबसूरत नहीं लग रहा था, ठीक। मैंने फिर उन्हें उनकी जो थी आईब्रोज़ को थोड़ा सा और थिक किया। थिक करने के बाद मैंने जो है वो इनकी ये वाले आईब्रोज़ का जो नीचे वाला एरिया था यहाँ पे आप लोग सिल्वर शेड ही यूज़ किया करें क्योंकि सिल्वर शेड के साथ जो है वो आपकी आईब्रोज़ की जो बोन है वो ज़्यादा इन्हेंस हो जाती है और आपका मेकअप प्यारा लगता है। इनर कॉर्नर में आप लोग वाइट का कलर लगाना बिल्कुल ना भूलें। हाइलाइटर ये भी यूज़ कर सकती हैं आप, और इनर कॉर्नर के लिए शेड्स भी अवेलेबल हैं, वो भी मिलते हैं, वो भी आप यूज़ करें। अगर आपके पास वो नहीं है तो आप लोग हाइलाइटर ही यूज़ कर सकती हैं, ठीक है। उसके बाद आई एरिया के जो नीचे वाला पार्ट है यहाँ पे जो थी वो मैंने।
लाइट पीच जो शेड था वो अप्लाई किया है। एंड जो है वो फाउंडेशन की फिनिशिंग आप देख सकते हैं, इसके कितना प्यारा ग्लो आ रहा है फाउंडेशन से। हर चीज़ जो जो मैंने यूज़ किया वो सब आप लोगों के सामने है। उसके बाद ये वॉल्यूम, हाई वॉल्यूम वालों का जो है वो मैं मस्कारा यूज़ कर रही हूँ। प्योर वाटरप्रूफ मस, मस्कारा है और बहुत ज़बरदस्त है, बहुत ज़बरदस्त मस्कारा है। एंड then मैंने इसके ऊपर जो थी वो आई लैशेज़ अप्लाई की। आई लैशेज़ अप्लाने का भी जो मेथड है वो मैं अपनी लास्ट वीडियोस में आप लोगों के साथ डिटेल में शेयर कर चुकी हूँ। और जिन जिन लोगों ने भी अभी तक अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उन सब देखने वालों से मेरी हार्टली रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ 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 कमेंट किया करें, लाइक किया करें, अपनी फ्रेंड्स के साथ मेरी वीडियो को शेयर किया करें। बाकी आप लोगों को लुक किस तरह का लगा, मेकअप की में किस चीज़ की समझ नहीं आई, वो मुझे आप कमेंट सेक्शन में पूछ भी सकते हैं। और मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोगों ने ज़रूर बताना है कि आप लोगों को मेरा मेकअप किस तरह का लगा। बाकी जब आप लोगों का, जो आप लोगों का प्यार है, जो आप लोगों का सपोर्ट है, उन सब के लिए आप लोगों का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आप लोगों के सपोर्ट के बिना मैं कुछ भी नहीं थी। सब आप लोगों के सपोर्ट का नतीजा है। बाकी आप लोग देख लें कि मैंने सबसे पहले जो थी वो आउटलाइन कर ली। इनका जो ड्रेस है वो भी रेड नहीं था, शॉकिंग से कलर का इनका ड्रेस है। और उसके ऊपर जो है वो मैं इनकी जो लिपस्टिक थी वो देख लें कि मैंने शॉकिंग कलर का लाइनर लगाने के बाद, आउटलाइन करने के बाद मैं अंदर रेड कलर की जो है वो फीलिंग कर रही हूँ। इससे जो है वो कलर बहुत मज़े का बन जाता है, ठीक है। आपके पास जो भी शेड्स अवेलेबल नहीं हैं, अगर आपके पास क्लाइंट आ गया है उनकी ड्रेस के साथ आपके पास शेड नहीं है, तो आप लोग ख़ुद भी बना सकती हैं। आप ग्लोज़ के साथ उसको अटैच करके या आप न्यूड शेड्स के ऊपर आपके डार्क शेड्स अप्लाई करते हैं तो उनसे आपके हर शेड्स जो है वो अचीव हो जाते हैं। इंशाअल्लाह ताला इस टॉपिक पे भी मैं आप लोगों के लिए वीडियो ज़रूर बनाऊंगी, ज़रूर लेके आऊँगी। थोड़ा सा भी बिजी शेड्यूल है जिसकी वजह से मैं रोज़ वीडियोज़ आप लोगों के लिए अपलोड नहीं कर पा रही, लेकिन इंशाअल्लाह ताला आप लोग इसी तरह मुझे सपोर्ट करते रहें, अपना प्यार देते रहें और मैं आप लोगों के लिए इसी तरह की मज़े मज़े की वीडियोज़ ले लेके आती रहूँगी। बाकी लाइनर लगाते हुए अल्लाह आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, क्योंकि लाइनर में अगर आपकी मिस्टेक हो गई ना तो आपका सारा आई मेकअप फजूल बेकार हो जाना है। तो आई मेकअप थोड़ा सा ध्यान से, थोड़ा प्यार से लगाया करें ताकि जो है वो आपसे मिस्टेक ना हो। इनकी आई छोटी थी इसलिए मैं इनकी आइज़ के नीचे भी लाइनर लगा रही हूँ।
लाइनर में आप लोगों को फुल फोकस करना होता है ताकि आपका जो है वो लाइनर ख़राब ना हो, ठीक है। बाकी आप देख लें लाइनर लगाने की भी टेक्निक्स मैंने शॉर्ट्स अपलोड किए हुए हैं, डिटेल में आप लोग देख सकते हैं। बाकी किसी चीज़ में आप लोगों को प्रॉब्लम आ रही हो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताया करें। मेरी कोशिश होती है कि मैं उन्हीं टॉपिक्स पे आप लोगों के लिए वीडियो लेके आऊँ। और आज तो एक कमेंट बनता है, लाइक भी बनता है और सब्सक्राइब भी बनता है। जिन जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं ना किया वो अभी जाएं और जाके सब्सक्राइब के बटन पे क्लिक कर दें, क्योंकि जो नेक्स्ट व्लॉग्स आने वाले हैं वो ब्राइडल हेयर स्टाइलिंग पे हैं। इंशाअल्लाह ताला वो भी अपलोड करूँगी, इसी तरह डिटेल में आप लोगों के साथ अपलोड करूँगी, शेयर करूँगी। और बाकी अपनी दुआओं में याद रखना है। ये जो मैं आई के अंदर अप्लाई कर रही हूँ ये ओपरा वालों का वाइट जेल आईलाइनर अप्लाई कर रही हूँ। ये आप लोगों के सामने है लुक, आप लोगों को किस तरह का लगा आप लोगों ने मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है। और अपनी दुआओं में अपनी शहनीला को याद रखना है। बाकी टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।